कस्तूरी कुंडल बसे, म्रिग ढूंडे बन माहि, ऐसे घट घट इराम है, दुनिया जाने नाहि अर्थात प्रस्तुत पंक्तियों में कवी कवेरदाजी बताना चाहते हैं कि कस्तूरी जोकी एक सुगंधि द्रव्य होता है, जो म्रिग की नाभि में व्याप्त रहता है लेकिन इस बात से अंजान म्रिग उसे चारो तरफ पूरे जंगल में ढूंगता रहता है ठीक उसी प्रकार इस्वर इस संसार के कण कण में है प्रतेक जीवात्मा में, प्रतेक प्राणियों में इस्वर व्याप्त है लेकिन यह छोटी सी बात मनुष्य नहीं समझ भाता धन्यवाद